उत्तर प्रदेश में विधानसभा उपचुनाव नजदीक हैं। ऐसे में लखनऊ कैंट विधानसभा सीट को सबसे अहम माना जा रहा है। लखनऊ कैंट से बीएसपी ने अपने पुराने वफादार सिपाही अरुण द्विवेदी को प्रत्याशी बनाया। ऐसे में बीजेपी के गढ़ में बीएसपी को लाना बड़ी चुनौती माना जा रहा है। आगामी चुनावी रणनीति को लेकर हमारे सहयोगी संजीव सिंह से बात हुई बीएसपी के प्रत्याशी अरुण द्विवेदी की।
एक बार फिर नेताओं द्वारा जनता से तमाम वादों का सिलसिला शुरू हो चुका है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा उपचुनाव की। राजधानी लखनऊ के कैंट विधानसभा क्षेत्र से बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने पुराने कार्यकर्ता और सहयोगी अरुण द्विवेदी को चुनावी मैदान में उतारा है। हमारे साथ मौजूद हैं अरुण द्विवेदी जी और इनसे बात करते हैं क्या चुनावी समीकरण कैंट विधानसभा क्षेत्र में चल रहा है। सर, R9 TV में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप जानते हैं कि चुनाव इस समय अपनी चरम सीमा पर है और मैं बहुजन समाज पार्टी द्वारा एक कार्यकर्ता के हैसियत से इस चुनाव को लड़ रहा हूँ। पार्टी ने हमारे ऊपर विश्वास व्यक्त किया है और इस विश्वास पर मैं खरा उतरने की कोशिश कर रहा हूँ। जहाँ तक मुद्दों का सवाल है, आप देख रहे हैं कि इस विधानसभा में, लखनऊ में तो वैसे सभी जगह कमोबेश हालत एक जैसी है, लेकिन विशेष रूप से ये बड़ी विधानसभा करीब करीब चार लाख मतदाता होने के बावजूद सत्तर साल के इतिहास में आज तक इस विधानसभा में सीवर लाइन तक नहीं पहुंची है। दुख है, बहुत ही दुख की बात है कि सीवर लाइन का ना होना और उसकी वजह से जल भराव की समस्या बहुत ज़्यादा है।
किन मुद्दों को लेकर के आप जनता के बीच में जा रहे हैं?
विशेषकर आप देख रहे हैं कि प्रदेश सरकार के जो हालात हैं वो कितने ख़राब हो चुके हैं। इन्वेस्टर समिट के नाम पर हज़ारों करोड़ रुपए की लूट की जा रही है और इन्वेस्ट के नाम पर एक रुपया भी नहीं आ रहा है। इसके अलावा विकास के नाम पर लखनऊ को उन्होंने एक ईंट भी नहीं दी है। अगर कहीं एक ईंट भी दी होती तो आज ये हालात नहीं होती। हम जहाँ जहाँ जा रहे हैं, लोग भारतीय जनता पार्टी की सरकार को, यहाँ के विधायकों को उखाड़ फेंकने के लिए उत्सुक हैं।
सर, ये आपको ही जनता क्यों चुने?
जनता इसलिए चुने कि जनता को एक अच्छे ईमानदार प्रत्याशी की ज़रूरत है। जैसा आपको पता है कि ईश्वर की कृपा से मैंने व्यापार में, अपने व्यापार में बहुत कुछ किया है। हालांकि मैं राजनीतिक पृष्ठभूमि से आता हूँ, राजनीति मैंने बहुत करीब से देखी है।
आप थे अरुण द्विवेदी, जो जिन्हें बसपा ने कैंट विधानसभा क्षेत्र से अपना प्रत्याशी करके जो है चुनावी मैदान में उतारा है। इनका साफ मानना है कि अगर जनता इनको चुन करके विधायक बनाती है तो ये जनता के बीच में रहेंगे और निरंतर सेवा करते रहेंगे। अब देखने वाली बात होगी क्या भाजपा के गढ़ में बसपा सेंध लगा पाती है कि नहीं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। कैमरामैन मोहम्मद जैब के साथ Sanjeev Singh, R nine TV, Lucknow.